Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, चलिए देख लेते हैं कि आपके पर्सन की आज रात की फीलिंग्स क्या है, ठीक है। आज रात वो आपके लिए क्या फील कर रहे हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं, क्या सोच विचार कर रहे हैं। आज रात आपके पार्टनर, उनकी ट्रू एंड डीप फीलिंग्स हम देखने वाले हैं। ओके, आज रात, ओके सो लाइट चली गई है, थोड़ा मैनेज कीजिएगा आप लोग। तो चलिए देख लेते हैं कि आज रात आपके पार्टनर की फीलिंग्स क्या है। डिवाइन गाइड करे, मदर यूनिवर्स मैसेजेस दे कि आज रात मेरे व्यूवर्स के पर्सन क्या फील कर रहे हैं। Page of cups, three of cups, the hierophant, page of swords, ten of swords, the lovers, okay, three of pentacles, four of wands, page of wands, nine of cups, two of wands and the nine of pentacles. Okay, yes, so cards आगे हमारे पास and three of wands. So आपके पर्सन की एनर्जी में जो राशियां पिक हुई है वो राशि है Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio, Taurus, Virgo, Capricorn. Okay, ये सारे साइन मिले हैं यहाँ पे अभी तक से, हालांकि ट्वेल्थ साइन की रीडिंग है। ओके, आपके पर्सन मुझे पास्ट में खोए हुए से नजर आ रहे हैं, ठीक है। अगर ये मैरिड है तो अपनी मैरिड लाइफ में काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं। इनके खुद के मैरिड लाइफ में कोई थर्ड पार्टी आ गई है, ठीक है, कोई थर्ड पार्टी इन्वॉल्वमेंट, या तो इनके हस्बैंड वाइफ जो होंगे उनके तरफ से कुछ ना कुछ इशू चल रहा है जिसके कारण आपके पार्टनर काफी परेशान है, ठीक है। जो थर्ड पार्टी का सामना इन्होंने आपको करवाया था ना, ऐसा लग रहा है इनके लाइफ में भी कोई थर्ड सिचुएशन आ गया। स्पेशली अगर आप मैरिड पर्सन के लिए देख रहे हो, ठीक है, किसी मैरिड पर्सन से डील कर रहे हो, सो यस उनके लाइफ में कहीं ना कहीं सिचुएशन अनबैलेंस हो रही है, ठीक है, वो बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं किसी भी सिचुएशन में। एंड इस वक्त काफी ज्यादा वो सोच विचार कर रहे हैं, सोच रहे हैं कि किसी भी तरीके से इस सिचुएशन में उनको राहत मिल जाए, बट उनको राहत नहीं मिल पा रही है। कहीं ना कहीं एक डिसीजन चाहते हैं वो, ठीक है, एक ऐसा डिसीजन जिसमें उनको क्लैरिटी मिल सके। आपके पार्टनर बहुत ही उलझन में नजर आ रहे हैं। आप मैरिड पर्सन से डील कर रहे हो, अनमैरिड है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के लिए देख रहे हो, बट यस मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन ने आपको पास्ट इनमेच्योर थे ये पर्सन, इनकी सोच समझ तो नहीं थी, ऐसा लग रहा है बिना सोचे समझे इन्होंने किसी तीसरे पर्सन को डील किया, ठीक है, और वहां से इनको धोखा और चीटिंग ही मिला है। बट ऐसा लग रहा है आपके होते हुए भी इन्होंने अपनी बच्चेकानी हरकतों से इस थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व करा है, ठीक है। ऐसा नहीं कह सकते कि आ, सोच समझ के करा है, इनको पसंद आ गया या कुछ चीजें इनको अच्छी लग गई या कोई प्रॉफिट हो रहा था इनको या कुछ ना कुछ चीजें मिल रही थी उस थर्ड पार्टी से, सो ये गए थे। ओके, हो सकता है आपके साथ ज्यादा लड़ाई झगड़ा होने लगा या ज्यादा आपको टाइम ये कम देने लगे, आप दोनों में मिसअंडरस्टैंडिंग काफी होने लगी, जिसके कारण आपके पार्टनर इरिटेट हो चुके थे और इनको चाहिए था उस वक्त एंटरटेनमेंट। ओके, कि इनको कोई चाहिए एंटरटेन करने के लिए, जिसके कारण इन्होंने पास्ट में ऐसा लग रहा है कि किसी तीसरे पर्सन को डेफिनेटली इन्होंने इंटरटेन करा है, ठीक है। अब उस इंटरटेनमेंट का मजा इनको अब मिल रहा है, ओके। इनको भी कहीं ना कहीं थर्ड पार्टी सिचुएशन का सामना करना पड़ रहा है और वेरी स्ट्रांगली चांसेस है कि ये पर्सन आपके प्यार में कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा खोए हुए से नजर आ रहे हैं, ठीक है। Because मैंने ऐसा क्यों कहा कि चांसेस है, because यहाँ पे इनकी कंडीशन भी मुझे कुछ सही नहीं लग रही है, हेल्थ इश्यू हो सकता है या वेट ये बहुत ज्यादा गेन कर चुके हैं, ठीक है, जिसमें चाहते हैं कि इनको हेल्थ में थोड़ी सुधार मिले, ठीक है। और साथ ही साथ ये आपको लेकर के काफी ज्यादा पॉजिटिव एंड स्पिरिचुअल समझते हैं आपको। हो सकता है कि आप एक स्पिरिचुअल पर्सन हो, हो सकता है आप बहुत ज्यादा टैरो रीडिंग्स देखते हो या खुद टैरो रीडिंग पसंद करते हो, ओके। कुछ ना कुछ है जो आप स्पिरिचुअल हो, यस आपको अच्छा खासा नॉलेज है, ठीक है। इस पर, इस पर्सन को ऐसा लगता है कि आप एक ऐसे पर्सन हो, ठीक है, ये सोच जरूर रहे हैं कि आप एक ऐसे पर्सन हो या अगर किसी के लाइफ में आ जाओ तो उसकी दुनिया, उनकी लाइफ, उनकी टोटल जीवन है ना, उसको आप चेंज करके रख दोगे, ठीक है। इस पर्सन को ना बिलीव है कि यस आप जैसा पर्सन अगर इनको मिल जाए सो डेफिनेटली आप आ, कुछ भी कर सकते हो, ठीक है। आप इनकी लाइफ चेंज कर सकते हो, आप वो हिम्मत, वो जुनून अपने अंदर रखते हो जिसमें आप चीजों को बहुत अच्छे तरीके से करते हो, ठीक है। इस पर्सन को ना आपकी एनर्जी, आपका ऑरा, आपकी ऑल ओवर चीजें बहुत ज्यादा पसंद है, ठीक है। खासकर ये आपको देख रहे हैं, चांसेस है कि आपसे कोई पैसे का इनका लेन देन रहा है पास्ट में, या फिर कोई ना कोई पैसा डेफिनेटली इनको चाहिए, ओके, या कोई तो हेल्प इनको चाहिए आपकी तरफ से, जिसके लिए पर्सन चाहते हैं आपको अप्रोच करना, ओके। ये डेफिनेटली आपको अप्रोच करना चाहते हैं। थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी रिप्रेजेंट कर रही है कि ये पर्सन आपके साथ एक सेलिब्रेशन डेफिनेटली चाहते हैं, बट ये सेलिब्रेशन कहीं ना कहीं उनको मिल नहीं पा रही है, ठीक है। डिवाइन क्लेरिफाई करे फोर ऑफ बैंड्स की एनर्जी को। क्लीनिंग टू द पास्ट, इनका कोई पास्ट पर्सन या फिर कुछ ना कुछ चीजें इनके लाइफ में डेफिनेटली घटित हो रही है, ठीक है, जिससे ये काफी परेशान है। कोई ना कोई पास्ट से इनके लाइफ में आ चुका है, ठीक है, और इनके लिए ये सिचुएशन बहुत ज्यादा कार्मिक और थर्ड पार्टी बन गया है, ठीक है। मैंने आपको स्टार्टिंग रीडिंग में ही बता दिया था कि कोई थर्ड पार्टी का या कर्मा का सामना ये कर रहे हैं, ओके। डेफिनेटली इनको कर्मा मिल रहा है इस वक्त। पास्ट लाइफ का कुछ कर्म इनका हो सकता है जो पेंडिंग है, ठीक है, जो इनको इस जन्म में कहीं ना कहीं चुकाना पड़ रहा है। और बहुत ही स्ट्रांगली चांसेस हैं कि आपके पार्टनर जो है एक बहुत ही स्ट्रांग माइंड के पर्सन हो, ठीक है। इनको मैनिपुलेट करना, झूठ बोलना, चीटिंग करना बहुत ही अच्छे तरीके से आता है। और हर बारी ना एक सिखा देते हैं, ऐसा लग रहा है ना, लाइक मैं जो वर्ड यूज करने जा रही हूँ शायद आपको बुरा लग सकता है। यस, ये हर बारी आपको बेवकूफ बनाने में एक्सपर्ट रहते हैं, ठीक है। हर बार ये आपको अपनी बातों में उलझा के कहीं ना कहीं आप पे ही सारा ब्लेम लगा देते हैं, ठीक है, और सडन वहां से निकल जाते हैं। ऐसा आप मान के चलो कि एक ऐसा मास्टरमाइंड व्यक्ति जिसको सारी चीजों का नॉलेज है, ठीक है, बट ओवर है, ऐसा लग रहा है ओवर नॉलेज इन्होंने गेन कर लिया है या ओवर नॉलेज इनको आ गया है, ठीक है, जिसके वजह से भाई अपने आप को ये महान स्त्री या पुरुष समझने लगे, ठीक है। अपने लाइफ में एक हैप्पीनेस चाहते हैं, जब ये आपकी तरफ देखते तो इनको ऐसा लगता है कि यस आप हैप्पीनेस हो, ठीक है, और बाकी जगह ये अगर देखते हैं तो इनको ऐसा लगता है कि भाई नहीं है, ठीक है, बाकी जगह अगर ये देखते हैं तो इनको ऐसा लगता है कि नहीं, जो हैप्पीनेस, जो चीजें आप में है, जो स्पिरिचुअलिटी आप में है ना, वो किसी और में नहीं हो सकती, ठीक है। नंबर एट, नंबर सेवन है, नंबर थर्टीन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, नंबर फाइव ये आपको बहुत ही ब्यूटीफुल मानते हैं। आने वाले समय में चांसेस हैं ये आपको अप्रोच करे, ठीक है, बट आप दूर भागोगे, ऐसा लग रहा है आप अभी भी कोशिश कर रहे हो और बाद में भी कोशिश करने वाले हो इस पर्सन से दूर भागने के लिए। आप कुछ भी शेयर नहीं करोगे खुल के, ठीक है। ओके, कार्ड्स आ गए यहाँ पे। सो आप कुछ भी खुल के इनसे शेयर नहीं करोगे because of trust issues. आपको बहुत ज्यादा ट्रस्ट इशू है इनसे, ठीक है, बहुत ज्यादा आपने इन पे ट्रस्ट किया था और हर बार ही इस पर्सन ने आपका ट्रस्ट ब्रेक किया। यस, जितनी बार आप इन पे ट्रस्ट करते रहे उतनी बार इस पर्सन ने आपका ट्रस्ट ब्रेक किया है, जिसके वजह से ना अब ये चाहते ही नहीं है, ठीक है, कुछ भी लाइक आप चाहते ही नहीं हो कि आपके आसपास रहे या आए। आप चाहते जरूर हो कि यस I है, बट आपको ऐसा लगता है कि भाई बहुत ही प्लेफुल वाला पर्सन है, ठीक है, बहुत ही प्ले गर्ल या प्ले बॉय आप इनको मानते हो, ओके, जिसकी वजह से चांसेस हैं कि आप थोड़ा सा दूर दूर ही रहना प्रेफर कर रहे हो। प्लेफुलनेस की एनर्जी है यहाँ पे। यस, ये व्यक्ति काफी ज्यादा प्लेफुल तरीके से आप हैंडल करते हैं या आपको दिखाते हैं ऐसा, ठीक है, कि ये काफी ज्यादा प्लेफुल है, बट हो सकता है कि ऐसा रियल में ना हो, बट ये आपको ऐसा दिखाते हैं, जताते हैं, जिससे आप काफी इरिटेट भी होते हो। समटाइम्स आप बहुत ज्यादा कंफ्यूजन में भी चले जाते हो, ठीक है। शेयरिंग की एनर्जी हो सकता है ये पर्सन आपसे जो बातें शेयर कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं, वो उसमें आपको ये थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के भी कह सकते हैं, ठीक है, because यहाँ पे मास्टरमाइंड पर्सन है, ठीक है। सो I feel कि ये पर्सन आपको कुछ बातें अगर बताते भी है, सो ऐसा झूठ और सच को ऐसा एक मिक्स करके आपको बताएंगे कि आपका पकड़ना मुश्किल हो जाता है, बट आपका इंट्यूशन काफी अच्छा है, सो चांसेस है कि आप पिक कर लेते हो। बट यस, ये पर्सन काफी मास्टरमाइंड व्यक्ति है, ठीक है, अगर ये वापस से आते हैं सो मैनिपुलेट कर सकते हैं आपको, ठीक है, ये वापस से आपको किसी ना किसी तरीके से मैनिपुलेट करके ही आपके लाइफ में एंट्री लेना चाहते हैं, because ये आपके बिना बिल्कुल भी खुश नहीं है। ओके, इनके मैसेजेस भी हम देखेंगे। न्यू विजन की एनर्जी है, यस, आने वाले समय में एक नए अवतार में आते हुए ये नजर आ रहे हैं, ठीक है, ऐसा लग रहा है इनका एक नया विजन, एक नया अवतार आपको देखने को मिलेगा। ओके, चीजें आपको क्लियर होंगी। अगर बहुत लंबे समय से चीजें आपके लिए क्लियर नहीं थी, सो यस, आने वाले समय में आपके लिए चीजें जो है कहीं ना कहीं क्लियर होती हुई नजर आ रही है। ओके, ये पर्सन आपको डेफिनेटली क्लियर करेंगे। विदाउट वर्ड्स भी आप दोनों एक दूसरे से बात कर सकते हो, ठीक है, इसलिए हो सकता है कि ये पर्सन आप इस वक्त करेंटली नहीं कर रहे, ठीक है।
I cry for you but nobody knows. Definitely ये ना रो रहे जिस सिचुएशन में ये है, जैसे कि यहाँ पे टेन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, राइट। सो जिस सिचुएशन में भी ये है ना, इस वक्त ये डेफिनेटली रो रहे हैं, अपने किए पे इनको बहुत ज्यादा पछतावा हो रहा है, ठीक है। बट कुछ नहीं कर सकते ये, बस रो सकते हैं और वेट कर सकते हैं, ओके। और जो इन्होंने तकलीफ आपको दी है उस तकलीफ को ये हील करना चाहते हैं, because इनको पता है कि इन्होंने बहुत सारा आ, आपको पेन दिया है, ठीक है। बॉर्डर इन्होंने बहुत दिया है। यस, आपके हार्ट को ये हील करना चाहते हैं, ठीक है। अगर कुछ तकलीफें आपको मिली हैं इनके तरफ से, सो यस ये आपको हील करना चाहते हैं और आने वाले समय में ऐसा लग रहा है आपको हील करने का ये सोच रहे हैं, ठीक है। ये विश कर रहे हैं कि आने वाले समय में आप दोनों में सब कुछ सही हो जाए, ठीक हो जाए आप दोनों में, और वापस से आप इन पे ट्रस्ट करने लगो। ऐसा लग रहा है ना आप ट्रस्ट नहीं करते, आप पहले ट्रस्ट करते थे बट इनकी अब किसी भी बातों पे आपको ट्रस्ट नहीं हो रहा और इस पर्सन को अच्छे से पता है कि आप ट्रस्ट नहीं करते इन पे, ठीक है। Some peoples do not want to see us together. So हो सकता है आने के बाद आपको ये बताएं कि कुछ लोग हैं, ठीक है, कुछ एनर्जीज है जो नहीं चाहती कि आप दोनों एक साथ हो, ओके, कुछ सोसाइटी के प्रॉब्लम्स या कोई लोग हैं या इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है या इनके घर वाले, इनके मदर, इनके फादर या इनके आसपास के ऑल ओवर लोग जो है नहीं चाहते कि आप दोनों साथ में रहो या साथ में मिलो, उठो बैठो, ठीक है। सो इस बात का इनको कहीं ना कहीं लाइक समझ है, ठीक है, जिसके कारण ये आपको अप्रोच नहीं कर रहे हैं। I am happy, don't worry about me. So ये हैप्पी है, आपको टेंशन लेने की, आपको फिक्र करने की जरूरत नहीं है। ये हैप्पी है और ये आपको बताना चाहते हैं कि ये खुश है और आप भी खुश रहो अपनी लाइफ में, ठीक है। हो सकता है ये चीजें आपको ये बहुत ही दर्द के साथ बता रहे हैं, because यहाँ पे मुझे हैप्पीनेस की तो एनर्जी नहीं आ रही कि ये पर्सन आपके बिना बहुत ज्यादा हैप्पी है, सैड फील करते हैं, ठीक है, बट लोगों की वजह से ये कभी कुछ बोलते ही नहीं है, ठीक है। लोग, लोगों का प्रभाव, लोगों की एनर्जी ना इनको बहुत हिट करती है, ठीक है। डेफिनेटली लोगों से काफी ज्यादा इंस्पायर रहते हैं ये पर्सन कि लोग, लोग इनके बारे में क्या सोच रहे हैं या लोग इनको लेकर के कैसे कन, इनको लेकर के क्या सोच रहे हैं, क्या थिंकिंग बना रहे हैं, किस तरीके से इनको इंटरटेन कर रहे हैं, ठीक है। सो लोगों के चक्कर में कहीं ना कहीं ये पर्सन अपना लाइफ जो है जिसमें ये हैप्पी रह सकते हैं, आपको लव दे सकते हैं, आपसे लव ले सकते हैं, कहीं ना कहीं उस चीज को ये मिस कर रहे हैं, ठीक है, छोड़ रहे हैं या फिर आ, लोगों की वजह से ये अपना नहीं रहे हैं। बट यस, इस बात का अंदाजा इनको धीरे धीरे करके लग जरूर रहा है, ठीक है, because जो चीजें हम दूसरों के साथ करते हैं ना वो चीजें वापस लौट के हमारे पास आती है, ठीक है। अगर ये फिंगर ऐसे जा रहा है ना तो ये फिंगर ऐसे वापस भी आएगा, राइट। इसको मैं टर्न करके जरूर लेके आऊंगी, ठीक है। सो ये होता है, ऐसा होता है, आप मान के चलो जो चीजें इन्होंने आपको दी है ना वो उनको एक ना एक दिन उनका कर्मा बन के उनको जरूर मिलेगा, ठीक है। कर्म क्यों कहा जाता है कि आप कर्म करते रहिए, अच्छे कर्म कीजिए। अगर आप अच्छे कर्म करते हो ना, सो आप कहते हो कि मैं तो अच्छा कर्म कर रहा हूँ, मैं तो अच्छा बोल रहा हूँ, मैं तो अच्छा लिख रहा हूँ, मुझे क्यों नहीं फल प्राप्त हो रहा है। जब आपके कर्मों का समय आएगा ना तो वही कर्म जो आपने, आपने जो किए हुए हैं पास्ट में, जो कर्म आपने कर रखे हैं ना, वही कर्म आपका ढाल बन के आपके समीप खड़ा रहता है, ठीक है। और आपको उस बुरे सिचुएशन से निकाल के आपको बचाता जरूर है, ओके। ये बात उन लोगों को अच्छे से समझ में आएगी जो कहीं ना कहीं बहुत ही बुरे सिचुएशन का सामना पास्ट में कर चुके हैं और उनका कर्म अच्छा रहा है, कर्म अच्छा रहा है और जब भी उन्होंने ईश्वर से मदद मांगी है सो कहीं ना कहीं कोई ना कोई उनकी ढाल बन के जरूर खड़ा रहा है, ठीक है। चाहे वो ईश्वर है या फिर आपके आसपास के लोग हैं या आप हो या आपके फैमिली वाले हैं, सो डेफिनेटली आप इस चीज को समझ जरूर पाओगे, ठीक है। सो इसलिए कर्म पे बहुत ज्यादा आपका बिलीव होना चाहिए, ठीक है। आपकी स्ट्रांग पकड़ होनी चाहिए कि यस मुझे अपना कर्म साफ रखना, अपना कर्म अच्छे से करते रहना है, बाकी जो दूसरे मेरे साथ कर रहे हैं उसके लिए ऊपर वाला बैठा है, राइट, वो देख रहा है सब कुछ, समय आने पे उसका रिप्लाई भी उनको जरूर दिया जाएगा, ओके। सो कभी भी किसी को ये ना कहे कि तुमको कर्मा मिलेगा या तुम्हें तुम्हें कर्मा मिलना चाहिए, नो, ये चीजें आपको नहीं बोलनी, ये चीजें ईश्वर करेगा, ठीक है, ये उनकी ड्यूटी है, आप मत करो, ओके। आप सिर्फ अपना कर्म करो और अपने लाइफ में खुश रहो। और ये थी गाइज आपकी रीडिंग एंड मैसेजेस, अगर आपको पसंद आई हो सो लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है। और चैनल पर पहली बार आए हैं सो यस आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कीजिए, ब्यूटीफुल से एनर्जी को क्लेम जरूर करें और thank you universe, I claim this energy जरूर लिखे, ठीक है। अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगले रीडिंग में। Bye guys.